मित्रों नमस्कार, आज बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आप सबके लिए लेकर आया हूं। आप में से बहुत से लोग अपने भविष्य को जानने के लिए हाथ दिखाते हैं। जी हां, आज की यह वीडियो इसी हस्तरेखा के विषय में होने वाली है। सामुद्रिक शास्त्र अर्थात हस्तरेखा विज्ञान ज्योतिष का ही एक महत्वपूर्ण अंग है, जिसके द्वारा हाथ की रेखा, तिल, चिन्ह को देखकर शुभ अशुभ फल का विवेचन किया जाता है। चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लें। वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय माता की जरूर लिखें। मैं हूं काशी वाराणसी से पंडित सतीश चंद्र पांडे Acharya Kashyap. आप सबके लिए इसी तरह की उपयोगी वीडियो लाता रहता हूं। आइए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। हमारे ज्योतिष के ग्रंथों में कहा गया है, जनने प्रबलो यस्य राजयोगो भवेद्यदि करे वा चरणे वश्यम राजचिह्नं प्रजायते। अनामा मूलगा रेखा सैव पुण्याभिधामता मध्यमांगुलिमारभ्य मणिबंधांत मागता। जिसकी जन्म कुंडली में कोई प्रबल राजयोग होगा तब उस मनुष्य के हाथ या पांव आदि में या किसी अंग में अवश्य कोई न कोई एक चिन्ह होगा। अनामिका उंगली के जड़ में जो रेखा होती है उसे पुण्य नाम की रेखा कहते हैं, और जो मध्यमा अर्थात जो बिचली सबसे बड़ी वाली उंगली के नीचे से लेकर आपके पहुँचे मणिबंध तक जो रेखा जाती है वह एक खड़ी रेखा होती है, उसे ऊर्ध्व रेखा कहते हैं। सोर्ध्व रेखा विशेषेण राज्य लाभ करी भवेत खंडिता दुष्ट फलदा क्षीणा क्षीण फलप्रदा। यह ऊर्ध्व रेखा विशेष करके राज्य लाभ को कराती है और यह रेखा यदि खंडित हो तब दुख देती है, क्षीण है, पतली है या कम दृश्य है तब यह क्षीण फल को देती है। अर्थात मध्यमा उंगली से प्रारंभ करके मणिबंध पर्यंत जो आपके हाथ में सीधी रेखा बनती है उसका यह फल बतलाया गया है। यदि आपके हाथ में ऐसी कोई रेखा बन रही है तो आप उसे स्वतः ही समझ सकते हैं कि उससे आपको क्या फल प्राप्त होगा। आगे कहा गया, अंगुष्ठ मध्ये पुरुषस्य यस्य विराजते चारु यवो यशस्वी स्ववंशभूषा सहितो विभूषा योषा जनैरर्थगणैश्च मर्त्यः। अर्थात जिस मनुष्य के हाथ के अंगूठे के मध्य में जव का चिन्ह हो, जौ आप लोग जानते होंगे एक अन्न होता है, उसी के आकार का चिन्ह यदि आपके अंगूठे के मध्य भाग में बन रहा है तो वह मनुष्य बड़ा ही यशस्वी, स्ववंश का भूषण, अनेक भूषण, स्त्री भृत्यगण और अनेक प्रकार के द्रव्यों से युक्त होता है। अर्थात उसके जीवन में धन, पुत्र, यश, कीर्ति सब कुछ उसे पर्याप्त मात्रा में मिलती है। इसे आप अपने हाथ में देख सकते हैं। जौ का चिन्ह अगर यदि आपके अंगुष्ठ के मध्य भाग में है। और भी हम राज्य चिन्हों के विषय में बात करते हैं। आगे हमारे शास्त्रों में बतलाया गया है, वैसारणो वा तपसारणो वा चेदवारणो दक्षिण पाणि मध्ये सरोवरम वांकुश एव यस्य वीणा च राजा भुवि जायते सः। अर्थात जिसके दाहिने हाथ में मछली का चिन्ह हो, छत्र का चिन्ह हो, हाथी, तालाब, अंकुश या वीणा आदि का चिन्ह, कोई भी चिन्ह अगर आपके हाथ में इनमें से बन रहा है तो वह मनुष्य भूमिपति राजा होता है। अर्थात एक राजा के समान उसका जीवन व्यतीत होता है। उसके पास नौकर चाकर, गाड़ी घोड़े, बंगला सब कुछ पर्याप्त मात्रा में उसे मिलता है, अगर ये चिन्ह दाहिने हाथ में मिलते हैं तो। आगे कहा कि मुसल शैल कृपाण हलांकितम करतलम किल यस्य स वित्तपः कुसुम मालिकया फलमीदृशम नृपतिरेव नृपात्म भुवो यदा। अर्थात जिसके हाथ में मुसल, पर्वत, खड्ग, हल, पुष्प या माला आदि कुछ भी चिन्ह बने हों तो वह मनुष्य भी धन धान्य से परिपूरित होता है, धन पर्याप्त मात्रा में उसके पास होता है। और ये योग यदि किसी राजकुमार के हाथ में हो अथवा कोई यदि राजा है, बहुत बड़ा आदमी है, उसके बच्चे के हाथ में अगर यदि यह चिन्ह है तो निश्चित वह राजा ही होगा। आगे हम कुछ लक्ष्मी प्राप्त के चिन्ह देखेंगे जो हमें लक्ष्मी प्राप्त कराते हैं, अखंड लक्ष्मी की वृद्धि करते हैं। ऐसे हमारे शास्त्रों में कुछ चिन्ह बतलाए गए हैं, आइए उन्हें जानते हैं। करतलेपि च पादतले नृणाम तुरग पंकज चाप रथांगवत ध्वज रथासन दोलिकया समम भवति लक्ष्म रमा पर मालये। जिस मनुष्य के हाथ या पाँव में, दोनों जगह देखें, हाथ में अथवा पाँव में घोड़ा, कमल, धनुष, चक्र, ध्वजा, रथ, आसन और डोली, इनमें से कोई भी एक चिन्ह हो तो उस पुरुष के घर में पूर्ण लक्ष्मी रहती हैं। अर्थात यदि आपके हथेली में अथवा पाँव में इस तरह का कोई भी चिन्ह अगर मिल रहा है तो भगवती लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर समझिए बनी ही रहेगी। कुंभास्तंभो वा तुरंगो मृदंगः वाणावंघ्रौ वा द्रुमो यस्य पुंसः चंचदंडो खंड लक्ष्म्या परीतः किम वा सोयम पंडिता सौंडिको वा। अर्थात घट, मृदंग, वृक्ष और दंड, इनमें से कोई भी चिन्ह जिस मनुष्य की हथेली या पैर के तलवे में होता है वह पंडित होता है अथवा मद्य बेचने वाला होता है। हाथ के तलवे में हो तो अखंड लक्ष्मी अर्थात कभी भी घर लक्ष्मी से खाली नहीं होता, ऐसा पुरुष वह होता है। इस तरह के चिन्ह यदि आपके हाथ या पैर के तलवे में बन रहे हैं तो ये चीज़ें आपको प्राप्त हो जाती हैं। और भी अनेकों चिन्ह हमारी हथेलियों में बनते रहते हैं, समय-समय पर उनमें बदलाव भी होता रहता है। आगे शरीर पर तिलों से संबंधित विषय पर वीडियो लेकर आएंगे। कुछ लोगों के मैसेज थे कि उनके शरीर पर जगह-जगह तिल हैं, उनका क्या फल होता है, तो इंतज़ार करिए, शीघ्र इस विषय में वीडियो आएगी। लाइक, शेयर तथा कमेंट करना मत भूलिएगा। प्रामाणिक जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।